नमस्कार, मैं हूँ विक्रमादीत और आप देख रहे हैं बिहार लाइफ सेवन बिहार लाइफ सेवन में आप सभी का स्वागत है आज इस बर्स का सावन महीने का आखी सोमबारी है और आखी सोमबारी के साथ ही सावन महीने का समाप्ती भी आज हो जाएगी आज देश भर में भाई बहनों का पवित्र पर रच्छा बंधन बड़े ही धूम धाम से मनाया जा रहा है सावन महीने के अंतिम सोमबारी के मौके पर आज हम आपको एक ऐसे सीवलिंग के बारे में बताने जा रही हैं जो अदभूत है अदभूत इसलिए क्योंकि उस सीवलिंग पर समुद्र दीन भर में 2400 घंटे में न जाने कितना बार जलाभी सेख करती है एक ऐसा सीवलिंग जहां समुद्र की लहरे आती है और पूरा सीवलिंग पानी में ठक जाती है और समुद्र की लहरे जाती है तो वो लोगों को दिखाई देने लगता है आईए आपको बताते हैं उस रहसमे सीवलिंग के बारे में जहां हम बात कर रहे हैं गुजरात के तीब सहर से तीन किलोमेटर दूर पर इस्थित फादूम गौ में गंगेश्वर महादेव सीबलिंग एबम मंंदिर का गंगेश्वर सब्द का अर्थ भागवान सीव होता है जो अपनी जटाओं में गंगा समेटे हुए है यह मंदिर अपने आप में अद्भूत है क्योंकि यहां भगवान संकर की सीबलिंग एक बरगाकार नुमा गूफा में इस्थित है जहां समुद्र की लहरे सीबलिंग पर आती है और सभी सीबलिंग डूब जाते हैं थोड़ी ही देर बाद सभी सीबलिंग पुना निकल कर लोगों को दरसन देती है यह नजारा भी बड़ा अदभूत होता है जब समुद्र की लहर आती है और सभी सीबलिंग समुद्र के पानी में डूब जाता है और समुद्र की लहर जाते ही सभी सीबलिंग बाहर निकल जाती है यह द्रीश बेहद ही सुंदर होता है देखकर ऐसा ही लगता है मानो खुद सागर अपनी लहरों से भगवान सीब के चरण बंदना कर रहा हो इसका इतिहास भी महाभारत से जुड़ा हुआ है माना जाता है कि इस मंदिर में इस्थित सीबलिंग महाकाल की है और इन्हें पांड़ों ने अपने अपने सरीर के आकार के अनुसार अस्थापित किया था इसलिए सीबलिंग भी बड़ा और छोटा है इस मंदिर को समुद्र तट पर होने के कारण सीसोर मंदिर के नाम से भी जाना जाता है जो भी गुजरात जाता है एक बार गंगेश्वर महादेब की दर्सन करना जरूर चाहता है अगर आपको भी मौका मिले गंगेश्वर महादेब से दर्सन करने का तो बिना दर्सन किये हुए नहीं लोटें क्योंकि आस्था में विश्वास रखने वाले लोग कहते हैं कि गंगेश्वर महादेब अपने भक्तों की मनोकामना पुर्ण करते हैं या नहीं इसकी दावा तो हम नहीं कर सकते हैं लेकिन इतना जरूर कहेंगे कि गंगेश्वर महादेप के पास जाने के बाद ऐसा लगता है मानो कोई अद्भूत जगह पे आ गए हैं और हर कोई वहाँ जाकर सुकून महसूस करता है वो समुद्र की लहरे जो सीबलिंग को अपने पानी के अंदर पुना निकलता है यह द्रिश आखों के सामने बहुत ही खूबसूरत लगता है और इस द्रिश को देखना हर बार लोग चाहते हैं यह वीडियो आपको कैसी लगी यह कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और अगर वीडियो पसंद आई हो तो सेयर जरूर करें अभी के तब तक लगातार खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें बिहार लाइब शिवन अगर अब तक आपने बिहार लाइब शिवन के यूटूब चैनल को सब्सक्राइब एवं फेस्बूक पेज को लाइक नहीं किये हैं तो अभी कर लें